प्रोजेक्ट को तोड़ने का क्यों लिया फैसला करोणों की लागाज से बने प्रोजेक्ट पर भूपेश शरकार ने क्यों लगाई रोक प्रोजेक्ट का 80 फीसदी काम पूरा होने पर भी कॉंग्रेस ने क्यों की टेड़ी नजर इन सारे सवालों के जवाव जानने के लिए देखिए वीकेनियुज की ए खास रिपोर्ट दरसर चतिसगड में कॉंग्रेस ने सत्ता सभालते ही पिछली सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट पर रोक लगाना शू कर दिया है मगर अब भूपेश शरकार ने पिछली सरकार के जीस प्रोजेक्ट पर रोक लगाने का एलान किया है उससे बीजेपी के खेमे में एक बड़ा जटका माना जा रहा है दरसत 36 गड़ में रमन सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट इसकाई वॉक पर भूपे शरकार ने नजर टेड़ी कर दी है लगबग 80 फिसदी काम पूरा होने के बाद अब नई सरकार इसे तोड़ने के मूड में है और इसके लिए जनता से राय शुमारी की जाएगी हलाकि पिजली सरकार इस ड्रीम प्रोजेक्ट से राजदानी की जनता को आस्मान में चलाना चाहती थी और शायद इसलिए इसका नाम स्काई वॉक रखा था लेकिन मुख मंत्री भूपेश बगेल ने इसकी उप्योगता पर सवाल खड़े कर दिये हैं इसका ही वॉक को लेकर विशेशक्यों और जनता ते राय शुमारी करने की बात कही है रायपूर के सभी लोगों से कहना चाहूंगा उसी स्ट्रक्चर का क्या किया जाए एक क्योंकि खड़त हो गया है अब उससे क्या जाए खर्चत कर दिये हैं हाँ मैं तो मतब जनता से विचारा आहूत कर रहा हूँ आपके माद्यम से आजे हां अखिर कुछ में कुछ उसका उप्योग होना चाहिए इतना बड़ा स्ट्रक्चर खड़ा हो गया सरकार के पैसा लग गया है अई सुकाई वाक में कोई चड़े गए नहीं तो जो अब पिलर खड़ा कर दी है उसके कुछ होगा या कुछ किया जा सकता है यहां के जो इंजिनियर हैं आर्टेक्ट हैं बुद्धिजीवी हैं यहां के जो नागरिक हैं उनसे मैं मांग रहा हूँ उसके किया क्या जाए बताते कि PWD विभाग ने सबसे पहले इसका इवाक का ठेका JS Express कमपनी को दिया था जिसकी लागात करीब 49 करोड थी और काम की मियाद 2018 फर्वरी की थी मगर बीच में ही कमपनी सरकार को चकमा देकर काम पूरा किये बगेर भाग गई इसके बाद दूसरे ठेकदार को ये काम दिया गया मगर फिर भी बात नहीं बन पाई और अब तीसरा स्थानी ठेकदार इसका निर्मान कर रहा है दरसल शुरा से ही लोगों को दिन और रात परिशानी का सामना करना पड़ा अब इसका बजट भी 49 करोड से बढ़कर 87 करोड पहुंच चुका है मगर जब 20 फीजदी काम बचा है तो अब नई सरकार ने इसे तोड़ने का फैसला ले लिया है राजधानी की जनता को सहुलियत देने के लिए शुरू किया गए प्रोजेक्ट ठीक उलट परिशानी का सब बना रहा है मगर आप देखना ये होगा कि भूपेश शरकार पिछली रवन सरकार के इस प्रोजेक्ट को जनता और विशेशक्यों से राय शुमारी के बाद क्या फैसला लेती है युदिश्टिर उपाद्याय की रिपोर्ट विके न्यूस